चलो अभी हम आज का टॉपिक पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं कि basics intro of the stock market. Stock market पहले है क्या, एक बस कंसेप्ट को समझते हैं, कुछ क्लियर चीजों को समझते हैं ताकि आपको और भी क्लियरिटी मिल जाए। जस्ट मैंने बस एक बार मेरा एक बार मैं स्पेक यूज कर लेता हूँ क्योंकि लाइट्स बहुत ज़्यादा सामने से आती हैं तो थोड़ा सा रिफ्लेक्शन नहीं आता। देखो पहले देखते हैं कि स्टॉक मार्केट क्या होता है और मार्केट एक्चुअली का मतलब क्या है। देखो ये एक मार्केट है, राइट। ये क्या है, एक मार्केट है, कॉमन मार्केट पकड़ लेते हैं। ये कोई स्टॉक की दो मिनट के लिए स्टॉक को भूल जाओ, ये एक मार्केट है, समझते हैं सब। अगर एक मार्केट है, एक मार्केट में क्या होता है, कौन से कौन से टाइप के मार्केट होते हैं अब सबको पता है कि जहां पर नॉनवेज मिलता है, एक होता है मार्केट नॉनवेज मिलता है, एक होता है वेजिटेबल मिलते हैं, एक जगह पर वेजिटेबल मिलते हैं, दूसरी जगह पर आपको मसाले मिलते हैं, मसाले मिलते हैं, और कोई टाइप के मार्केट होते हैं। और नॉर्मली होता है कि जहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स मिलता है, इलेक्ट्रॉनिक्स मिलता रहता है, सारा इलेक्ट्रॉनिक्स है। तो ऐसे बहुत सारे टाइप के मार्केट्स होते हैं। अगर मुझे खुद नॉनवेज परचेस करने के लिए जाना है तो क्या मैं वेजिटेबल मार्केट पे चला जाऊंगा क्या? बिल्कुल नहीं जाऊंगा। मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा नॉनवेज मार्केट में, क्योंकि मुझे चाहिए नॉनवेज खरीदना है। अगर मुझे नॉनवेज ही खरीदना है तो मैं ये मार्केट में नहीं चला जाऊंगा। ऐसे हर एक टाइप के यहाँ पर मार्केट होते हैं, हमारे पास भी मार्केट होते हैं जहां पर हम अलग अलग तरीके से चीजों को देखने की कोशिश करते हैं। सो वैसे ही स्टॉक मार्केट में भी, यहाँ पर भी स्टॉक मार्केट का ये भी एक मार्केट है। ये इसमें क्या हो जाता है, ये एक हमारा टाइप का मार्केट होता है स्टॉक मार्केट। यहाँ पर क्या होता है, इस मार्केट में क्या बेचा जाता है, यहाँ पर बेचे जाते हैं हमारे स्टॉक्स। इन स्टॉक्स को बेचने में होता क्या है कि आपको यहाँ पर कुछ स्टॉक्स खरीदने का मौका मिलता है। मतलब आपके पास पैसा है, उस पैसे के बदले, जैसे कि यहाँ पर मान के चलते हैं आप नॉनवेज खरीदने के लिए जा रहे हो, नॉनवेज खरीदने के लिए जा रहे हो, आप क्या करते हो, आप क्या बोलते हो, मुझे वन केजी चिकन चाहिए। हम क्या बोलते हैं, वन केजी मुझे चिकन चाहिए, वन केजी चिकन चाहिए। अब इस वन केजी चिकन के बदले आपको क्या देना पड़ता है, इस वन केजी चिकन के बदले आपको देना पड़ता है पैसा, राइट। एक होटल कैसे बिजनेस चलाता है, देखो मैं बता देता हूँ। जैसे आप नॉनवेज परचेस करने के लिए गए, राइट, आप नॉनवेज परचेस करने के लिए गए, इस नॉनवेज परचेस करने के लिए जाने के बाद आप क्या करते हो, इससे नॉनवेज परचेस करते हो। आप बोलते हो कि मुझे वन केजी चाहिए, वन केजी मुझे चिकन चाहिए। आप वन केजी चिकन खरीदते हो। वन केजी चिकन खरीदने के बाद आपको नेक्स्ट क्या होता है, आपका आपका एक होटल है मान के चलते, आप इस वन केजी चिकन का क्या करते हो, बना देते हो, उसको क्या करते हो, चिकन मसाला बना देते हो। एग्जाम्पल के लिए करते हम क्या करते, चिकन मसाला बना देते। अब चिकन मसाले इसको बना दिए, आपने चिकन वन केजी चिकन का कितना प्राइस दिया था, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं मान के चलता हूँ तीन सौ रुपये आपने दिया होगा, थ्री हंड्रेड रुपीज। जब इस वन केजी चिकन का तीन सौ रुपये बन गया, लेकिन वही जब आपके होटल में ये मार्केट पहुंचा, ये पहुंचा जब वहां पर, तो तीन सौ रुपए केजी का चिकन आपके प्राइस कितना बन जाएगा वहां पर जाने के बाद, आपका जो प्राइसिंग बन जाएगा वहां पर जाने के बाद तीन सौ रुपए का चिकन आपका यहाँ पर आने के बाद बन जाएगा लगभग लगभग आप इसको बारह सौ रुपए केजी में बचा सकते हो, बारह सौ रुपए पर केजी, पर केजी आप बेच सकते हो। मतलब यहां पर आपको बेनिफिट कैसे हुआ, आपने तीन सौ रुपए का चिकन खरीदा, लेकिन जब उसने बनाया इस अंदर अंदर क्या किया इसने, अपने आपने यहां पर बस क्या कर लिया, आपने उसको क्या किया, आपका खुद का मसाला यूज करके, आपका खुद का रेसिपी यूज करके आपने इस चिकन मार्केट इसको कहीं ना कहीं रेडी कर लिया, एक पूरी तरीके से रेडी कर लिया। अब इसका प्राइस कितना बन गया, इसी का प्राइस जो तीन सौ रुपए का चिकन था उसका प्राइस बारह सौ रुपए बन गया। बारह सौ रुपए क्यों बना, उसके अंदर आपका एक्सपीरियंस लग रहा है, आपने चिकन पहले बनाया है, आपकी रेसिपी लग रही है, आपने जो बहुत सारी चीजें लगाई है, लेबर लग रहा है, जो आपका कुक होगा वो कुक बनाएगा, उसका सैलरी भी आएगा, जो सब मिलकर वहां पर इसका प्राइसिंग बारह सौ रुपए बन जाएगा। और लगभग उसकी मेकिंग चार्जेस आपके कितने होंगे, मैं मान के चलता हूँ मेकिंग चार्जेस आपके नौ सौ रुपए थे, तो नौ सौ रुपए तो बारह सौ रुपए, तो तीन सौ रुपए आपका प्रॉफिट बन गया। आपने क्या किया, यहाँ पर आपका तीन सौ रुपए का प्रॉफिट बन गया। ऐसे ही स्टॉक मार्केट में होता है कि हम अलग अलग मार्केट से पैसे यहाँ पर जनरेट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हमारे पास भी यही होता है। स्टॉक मार्केट में क्या होता है, स्टॉक मार्केट में यहाँ पर भी एक मार्केट है। ये मार्केट क्या बोलता है, स्टॉक मार्केट। ये क्या है, एक मार्केट है। इसके अंदर क्या क्या मिलता है आपको, इसके अंदर आपको बहुत सी चीजें मिलती है जहां पर आप खरीदते हो। यहां पर आपको किसके बदले क्या मिलता है, स्टॉक मार्केट में आप खरीदते हो कुछ स्टॉक्स। आप स्टॉक्स में आपका पैसा कैसे बनता है, स्टॉक तो आपने खरीदे लेकिन आपका पैसा कैसे बनता है, बहुत सिंपल तरीका है। कैसे आपका पैसा बनता है, आपका पैसा सिंपल बनता है कि आप क्या करते हो, जैसे मान के चलते कि पहले देखते हैं कि स्टॉक मार्केट में कंपनी लिस्टेड कैसे होती है, ये पहले चीजों को देखते फिर चीजों समझते। जैसे कि समझ के चलो मैं आपके सामने खड़ा हूं एज omi sakhalkar, मुझे कंपनी बनानी है, मुझे पर्सनली कंपनी बनानी है जहां पर उस कंपनी में मुझे चाहिए फंडिंग। ओके, आप सबसे जितना ज्यादा शेयर कर सकते हो शेयर करो, ताकि बाकी लोग भी यहाँ पर ज्वाइन करके उनको भी बेनिफिट यहाँ का सीखने का मौका मिलता रहे। लेकिन मान के चलते कि मेरे पास एक कंपनी मुझे बनानी है मेरी खुद की, जो कंपनी का नाम है, यहाँ पर ले, नाम है इस कंपनी का omi sakhalkar. सेम मेरी एक कंपनी है, उसका नाम है omi sakhalkar. मुझे कंपनी बनानी है, मुझे कंपनी यहाँ पर खड़ी करनी है, लेकिन मेरे पास उतना फंडिंग नहीं है। और इस कंपनी को बनाने के लिए मुझे यहाँ पर फंडिंग लगने वाला है, कम से कम सौ करोड़ का फंडिंग चाहिए। मुझे सौ करोड़ का फंडिंग चाहिए। क्या चाहिए? सौ करोड़ का मुझे फंड चाहिए। अब मेरे पास इतना फंड नहीं है, लेकिन मेरे पास दिमाग है, मेरे पास सब कुछ है, सब कुछ बन गया। मेरी कंपनी अभी जो फिलहाल है, जो मेरी अभी कंपनी फिलहाल है वो है दस करोड़ की। अब मुझे उसको सौ करोड़ की कंपनी बनानी है, तो मेरे पास इतना फंड नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, मैं गवर्नमेंट के क्राइटेरिया को फुलफिल करते हुए मैं मेरी कंपनी मार्केट में लिस्टेड कर दूंगा। मैं मेरी मार्केट में लिस्टेड क्यों करूंगा? क्योंकि मुझे चाहिए फंड, फंड चाहिए। तो मैं, मेरे से क्या होगा, मैं बोलूंगा आप सबको कि अगर आप मुझे अपने पैसे देते हो, मैं मेरी कंपनी बड़ी करूंगा और उस कंपनी में जितना भी प्रॉफिट्स होगा उस प्रॉफिट का आपको शेयरिंग दे दूंगा। जैसे कि सौ करोड़ की कंपनी है, हमने क्या देखा, हमारी एक सौ करोड़ की कंपनी है। इस सौ करोड़ की कंपनी में हम यहाँ पर कुछ प्रॉफिट जनरेट करने की कोशिश करेंगे। सौ करोड़ की कंपनी मान के चलते कि यहाँ पर हमें इस साल में दस परसेंट का रिटर्न मिल गया, हमें दस परसेंट का इसके अंदर इस कंपनी में टेन परसेंट का प्रॉफिट जनरेट हुआ, टेन परसेंट का प्रॉफिट हुआ। और आप लोगों ने मुझे क्या किया था इस स्टॉक मार्केट में, आप लोगों ने मुझे दिया था एक कम से कम जो नाइंटी करोड़ थे वो आप लोगों ने मुझे दिए थे। मैं मान के चलता हूं कि मुझे सौ लोगों ने, हंड्रेड पर्सन ने मुझे यहां पर पैसा दिया था इसको, तो सब लोगों ने मुझे नाइंटी करोड़ दिया है, तो मुझे दस परसेंट का प्रॉफिट हो जाता है। दस परसेंट का प्रॉफिट मतलब कितना हो गया मेरे लगभग सौ करोड़ में दस परसेंट का प्रॉफिट, टेन सीआर का मुझे प्रॉफिट बन गया। अब टेन सीआर का मुझे अगर प्रॉफिट बन गया, मुझे टेन सीआर का प्रॉफिट बन गया, राइट। टेन सीआर का प्रॉफिट जो मुझे टेन सीआर का कितना प्रॉफिट बना मेरा, टेन करोड़ का मुझे प्रॉफिट बन गया यहाँ पर। इस टेन करोड़ के प्रॉफिट को मैं क्या करूंगा, इस दस लोगों में बांट दूंगा, क्योंकि मुझे कितने लोगों ने, सौ लोगों ने यहाँ पर मुझे हंड्रेड लोगों ने पैसे दिए थे यहाँ पर। तो मैं क्या करूंगा, इस दस करोड़ को सौ पार्ट में डिवाइड कर दूंगा। पर पर्सन को कितना जाएगा, अब दस करोड़ का प्रॉफिट बना है सौ लोगों के अंदर, लगभग लगभग यहाँ पर हमें एक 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 करोड़ का प्रॉफिट सबको बन जाएगा लगभग लगभग जो भी है। मैं ये दस करोड़ क्या करूंगा, मैं दस करोड़ सब लोगों के अंदर अंदर बांट दूंगा, क्योंकि सब लोगों के अंदर अंदर प्रॉफिट बना है। तो दस करोड़ इन सब में, ये जो हंड्रेड लोग मेरे पास थे, इन सौ लोगों में ये शेयर प्रॉफिट बांट दूंगा और मैं मेरा परसेंटेज रख दूंगा। लगभग मैं इसके अंदर सा मेरा कुछ प्रॉफिट रेशियो जो बनेगा लगभग तीन परसेंट दो परसेंट में मेरा खुद को निकालकर बाकी जो बचेगा उन सब लोगों में बांट दूंगा। मेरा बेनिफिट क्या हुआ यहाँ पर कि मैंने जितना मार्केट में पैसा लगाया था, आप लोगों ने मुझे जितना मार्केट से पैसा दिया था सब लोगों ने उठाकर, वही पैसा मैंने मेरे कंपनी में लगाया, मेरा प्रोडक्ट को मैंने बढ़ाया और उस प्रोडक्ट में जितना प्रॉफिट हुआ मैंने सब लोगों में बांट दिया। मतलब क्या हुआ, आपने जितना पैसा लगाया उसका रिटर्न आपको मिल गया। This is the stock market. Stock market ऐसा ही होता है, this is the simple stock market. बस इतनी ही चीजों को भी आप समझ जाते तो भी आप मार्केट में धीरे धीरे समझने लगोगे। पहली बात, हमने इतना तो देखा कि मार्केट होता क्या है, स्टॉक मार्केट है क्या, पहले देखा। जैसे मैं आपको एग्जांपल के बाद बताया था कि प्रॉफिट कैसे बनता है सब लोगों का। सो मार्केट अलग अलग टाइप के कैसे होते हैं, इन चीजों को देखा था हमने। फिर उसके बाद ये तो आपने देखा, एक मिनट दूसरी स्लाइड लगाते हैं, ये भी प्रॉफिट कैसे बनता है ये मैंने बताया आपको। फिर उसके बाद देखो स्टॉक मार्केट क्या होता है, यहाँ पर क्या बेचा जाता है, यहाँ पर स्टॉक्स बेचे जाते हैं। अब मुझे आपने सौ करोड़ रुपए दिया था, मैं सौ करोड़ के बदले में आपको क्या दूंगा, मेरे पास तो कुछ भी नहीं देने के लिए, तो मैं क्या दूंगा, मैं आपको दूंगा मेरी कंपनी की हिस्सेदारी। मतलब क्या है कि पर पर्सन, अगर मान के चलो कि मेरे पास सौ करोड़ की कंपनी है, मेरी कितनी कम, मेरी कंपनी कितनी करोड़ की थी, मेरी कंपनी थी सौ करोड़ की, राइट, हंड्रेड करोड़ की मेरी कंपनी थी, हंड्रेड करोड़ की कंपनी थी। अब यहां पर इन्वेस्ट कितने लोगों ने किया था, इसके अंदर इन्वेस्ट किया था सौ लोगों ने, हंड्रेड परसेंट लोगों ने यहाँ पर हंड्रेड लोगों ने इन्वेस्ट किया था। तो मेरी कंपनी के जो हिस्सेदारी है ना, वो सौ करोड़ की कंपनी है, सौ लोगों ने पैसा दिया है, तो पर पर्सन के पास एक एक पर्सन का सबके पास स्टेक चला जाएगा, मेरा सबके पास स्टेक चला जाएगा। मतलब सौ करोड़ की कंपनी सौ परसेंट मेरे पास है, तो सबके पास मेरी कंपनी का वन परसेंट शेयर रहेगा। इसी को हम बोलते हैं शेयर।
वन परसेंट शेयर में सब में बांट दूंगा, वन परसेंट। क्यों? क्योंकि आपने मुझे इसके बदले पैसे दिए हैं, मैंने मेरे बदले आपने जो मुझे पैसे दिए उस पैसे के बदले मैंने आपको मैंने आपको कंपनी की हिस्सेदारी दी है। अगर उसमें प्रॉफिट भी होता है तो भी आपका, लॉस भी होता है तो भी आपका। मैं इसमें ऐसा कुछ भी आपको कॉम्प्लीमेंट नहीं दे रहा कि हाँ अगर प्रॉफिट होगा तभी लेंगा, अगर लॉस होगा तो मैं मैं देख लूंगा, मैं आपको प्रॉफिट दूंगा। ऐसा कोई पर भी यहाँ पर कोई प्रॉमिसेस नहीं किए जाते हैं। यहाँ पर क्लियर कट एक प्रॉमिस होता है, एक सिंपल सा यहाँ पर प्रॉमिस किया जाता है कि अगर इस कंपनी प्रॉफिट जनरेट करती है, ये कंपनी अगर प्रॉफिट जनरेट करती है तो भी आपको प्रॉफिट मिल जाएगा, और अगर ये कंपनी लॉस भी करती है तो भी आप इसमें हिस्सेदारी हो। मतलब लॉस भी होगा और प्रॉफिट भी होगा, ये फिक्स है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि जिसके अंदर आपको प्रॉफिट ही होगा, लॉस भी हो सकता है या फिर प्रॉफिट भी हो सकता है। इट इज कंप्लीटली डिपेंड कि कंपनी का ग्रोथ कैसा चल रहा है। अगर कोई कंपनी जैसे हिंदुस्तान लीवर कंपनी है, ब्रिटानिया है, फार्मा के कंपनीज है, जैसे टीसीएस है, इंफोसिस है, विप्रो है, ऐसे बहुत सारी कंपनी। जैसे एक एग्जांपल के लिए आपको एक एग्जांपल देता हूं। अगर 40 साल पहले अगर अपने विप्रो में 40 साल पहले अगर दस हजार रुपए भी लगा देते, एक कॉम्प्लीमेंट दे रहा हूं जाके आप समझ पाओ मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। अगर विप्रो में आपने विप्रो में अगर आपने 40 साल पहले 40 इयर्स बिफोर बिफोर 40 इयर्स अगर हमने चालीस दस हजार भी यहां पर लगा रहे होंगे होंगे टेन थाउजेंड रुपीज भी अगर यहां पर इन्वेस्ट किए होंगे तो आज उसकी वैल्यू 700 करोड़ होती। कितनी होती? 700 करोड़ इसकी वैल्यू हो जाती। लेकिन आप लोग बोलोगे क्या फर्क पड़ता है, तब दस हजार किसके पास थे 40 साल पहले, मैं तो पैदा में नहीं हुआ था, तो दस हजार क्या बात है। सिंपल फंडा है, ऐसे एक कॉम्प्लेक्स होता है, इसमें हमें कोई मजा नहीं है। पास में क्या हुआ इसका रेफरेंस लेके आने वाले टाइम में हम पैसे बनाते हैं, उसी को हम स्टॉक मार्केट बोलते हैं। स्टॉक मार्केट में प्रेडिक्शन नहीं किया जाता। प्रेडिक्शन का मतलब होता है कि आप भविष्य देख रहे हो, लगभग देखते हो कि पंडित जी बोलते कि हाथ देखते और बोलते हाँ भाई आपका ये होगा होगा, उनके पास कोई रेफरेंस है क्या कि आपका कल क्या होने वाला है। आप कल सौ के स्पीड से अगर गाड़ी चलाओगे तो आपका एक्सीडेंट होने ही वाला है, तो आपको पता नहीं कि वहां पर क्या होने वाला है। दैट्स वाई उसको हम प्रिडिक्शन बोलते हैं। लेकिन स्टॉक मार्केट में एनालिसिस किया जाता है, स्टॉक मार्केट में कभी भी प्रिडिक्शन नहीं किया जाता, एनालिसिस किया जाता है। और उस एनालिसिस के बेसिस पे हम हिस्ट्री को देखकर एक डेटा निकालते हैं और उस डेटा को हम रिफ्लेक्ट करते हैं। मुझे आपने देखा कि मैं डेली Youtube पे आपको एनालिसिस शेयर करता हूं। उस एनालिसिस के अंदर मैं आपको क्या चीजें शेयर करता हूं और क्या चीजें बताता हूं। उस एनालिसिस के अंदर अंदर मैं आपको कुछ चीजें शेयर करता हूं और कुछ चीजें बताता हूं। उसके अंदर मैं क्या बताता हूं, उसके अंदर मैं ये बताता हूं कि कल मार्केट क्या करेगा। लेकिन मैं कौन से बेसिस पे बताता हूं कि आज का मार्केट अभी क्या कर रहा है, ये बेसिस पे मैं बताता हूं कि कल क्या होने वाला है। अगर मेरे पास आज का मार्केट का डेटा ही नहीं है तो मैं कल का मार्केट को प्रेडिक्ट कर ही नहीं सकता, इट इज इम्पॉसिबल. इसीलिए स्टॉक मार्केट में कोई भी चीजें होती है वो डेटा से होती है। तो स्टॉक मार्केट क्या होता है, बहुत सिंपल, एक रेशो बता देता हूं, पूरा समझ जाओगे। पहले आता है स्टॉक, जहां पर आप इन्वेस्ट करते हो। देखो थो, थोड़े टाइम के लिए वो ऑप्शन, ऑप्शन का फंडा, स्टॉक, कॉल, पुट, ये चीजें भूल जाओ। पहले मार्केट के बेसिक कंसेप्ट को समझ लो ताकि आने वाले टाइम में आपको पता चल जाएगा। एक सिंपल मैं मान के चलता हूं, मैं आपको देता हूं, जो लोग बार बार एंट्री एग्जिट करते हैं ना उनके लिए कुछ चीजें बता रहा हूं। देखो अगर मैं मान के चलता हूं कि आपने कुछ खरीदा है, जैसे कि मान के चलते कि हमने एक शूज खरीदा है, एक एग्जांपल लेते, आपने कोई शूज खरीदा है, राइट, आपने कोई शूज खरीदा, आपको पसंद नहीं आया, आप रिटर्न करने चले गए, आप रिटर्न करने चले गए, चलो कंपनी ने एक बार आपको रिटर्न कर दिया, एक बार रिटर्न कर दिया, लेकिन आप फिर रिटर्न फिर जाते हो, आप लेके आते हो, फिर से एक शूज लेके आते हो, फिर जाते हो उसको रिटर्न करने के लिए, फिर आप यहां पर रिटर्न करने के लिए जाते हो, क्यों ये शॉप वाला का रिटर्न देगा क्या? देगा क्या? बिल्कुल नहीं देगा रिटर्न। और फिर भी देगा भी रिटर्न तो भी आपको बोलेगा कि अब नहीं, क्योंकि आपने पहली बार रिटर्न किया है, अब आपके कम से कम चालीस परसेंट मैं यहां पर आपको कट कर दूंगा। मतलब अगर आपने पांच हजार का कोई शूज खरीदा था तो चालीस परसेंट का ड्रॉप उस पर लग जाएगा, चालीस परसेंट का। मैं मान के चलता हूं एग्जाम्पल के लिए मैं दस हजार का यहाँ पर ले लेता हूं, दस हजार का आपने कोई शूज खरीदा था तो चालीस परसेंट का उसके अंदर ड्रॉप आएगा और आपको सिक्स थाउजेंड ही रिटर्न मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपने उसको मल्टीपल टाइम्स रिटर्न रिटर्न करवाया है, इसकी वजह ड्रॉप होता है। ऐसे स्टॉक मार्केट में भी होता है। स्टॉक मार्केट का बेसिक बताता हूं, थ्योरी क्या चलती है यहाँ पर। देखो पहले मार्केट में आप क्या करते हो, आप एक ब्रोकर के पास जाते हो, एक ब्रोकर, उसको दलाल बोलते हैं हम, सिंपल लैंग्वेज में हम दलाल बोलते हैं। हम एक ब्रोकर के पास जाते हैं और हम उसको बोलते हैं कि मुझे कुछ शेयर चाहिए, मुझे चाहिए कुछ शेयर चाहिए, तू मुझे लेके दे दे। एक बार सब लोग लाइक कर दो ताकि मुझे पता चलेगा कि लाइव सब कुछ अच्छा चल रहा है, सबके पास अच्छे से चल रहा है। एक बार लाइक कर दो, मेरी आवाज क्लियर आ रही है, वीडियो क्लियर आ रहा है, एक बार थोड़ा लाइक करके मुझे बता दो। अगर आपका लाइव चल रहा है तो मुझे पता चल जाएगा कि मैं कमेंट बंद कर दिया हूँ। ओके ठीक है, ओके डन। देखो हम क्या करते हैं, एक ब्रोकर के पास चले जाते हैं, एक दलाल के पास चले जाते हैं और उसको बोलते हैं कि भाई मुझे कुछ शेयर चाहिए, तू मुझे लेके दे दे, क्योंकि मैं डायरेक्ट सेबी से खरीद नहीं सकता या फिर मैं direct NSE BSE stock exchange से खरीद नहीं सकता। तो ब्रोकर के पास आप जाते हो और ब्रोकर को बोलते हो मुझे स्टॉक चाहिए। ब्रोकर क्या बोलता है, ठीक है तुम्हें कहां से चाहिए, कौन से मार्केट से चाहिए, तुम बताओ कहां से चाहिए। मेरे पास दो है, मेरे पास दो ऑप्शन है, एक तो एनएसई है और मेरा एक तो बीएसई है, ये मेरे पास दो ऑप्शन है, तुम बता तुझे कहां से चाहिए। आप क्या बोलते हो, भाई जहां पर सबसे अच्छे मिलेंगे मुझे वहां से दे दे। तो सबसे ज्यादा वॉल्यूम कहां पर होता है, ये मैं आपको कल के टॉपिक में बताने वाला हूं, एक्सचेंजेस क्या होते हैं, बस आपको थोड़ा सा बता रहा हूं। मैं बोलते कि आप ब्रोकर को बोलते हैं कि मुझे स्टॉक चाहिए, तो वो क्या बोलता है कि आप कहां से लेने वाले हो बताओ मुझे, आप बताओ कहां से लेने वाले हो। मैं बोलता हूं कि मुझे एनएसई से दे दे, मुझे बीएसई से नहीं, मुझे एनएसई से चाहिए। तो आप एनएसई से इसको स्टॉक को परचेस करते हो। तो ये स्टॉक कहां चला जाता है, आपने बहुत बार देखा सीडीएसएल का आता है। जब आप स्टॉक बेचने के लिए जाते हो तो सीडीएसएल की परमिशन लेनी पड़ती है, बीच में सीडीएसएल आता है, कंपनी आती है जो गवर्नमेंट ने थर्ड पार्टी एटोराइज करवाया है, तो सीडीएसएल बीच में कंपनी आ जाती है। ये कंपनी क्या बोलती है, अगर तुझे ट्रांजिशन करना है, ये ब्रोकर के साथ साथ अगर तुझे ट्रांजिशन करना है तो मैं बीच में रहूंगा और ये सारे शेयर्स मेरे पास पड़े रहेंगे।
जब तक तू इसको बेचेगा नहीं ये सारे शेयर्स मेरे पास पड़े रहेंगे। सीडीएसएल बीच में आता है। अगर यहां पर एक क्वेश्चन आ जाता है, अगर मेरा ब्रोकर भाग गया तो, मैंने जो जितने भी शेयर्स बाय किए, मेरा अगर ब्रोकर भाग गया तो, अभी आपको कोई डरने की जरूरत नहीं। पहले डरने की जरूरत थी क्योंकि हमारे पास कुछ कंडीशन था नहीं। अब हमारे पास सीडीएसएल है जो बीच में ट्रैक करता रहता है कि आपने कितने शेयर्स बाय किए, कब बाय किया, सब डेटा उनके पास रहता है। तो बीच में सीडीएसएल आ गया। अब सीडीएसएल क्या करता है? सीडीएसएल ये करता है कि आपके जो शेयर्स है उसको ट्रैक करता रहता है और उसका रिकॉर्ड बनाकर मेंटेन करता रहता है। मतलब अगर आपका ब्रोकर भी भाग जाए तो भी आपकी शेयर्स जो सबसे सेफ रहे और आपका पैसा सबसे सेफ रहे, इसके लिए हमें बहुत सारी चीजें अभी इजी हो चुकी है, जो कि पहले इतनी इजी नहीं हुआ करती थी। अब जो मैंने एनएससी बीएसई लगाया उसके अंदर और एक स्टॉक एक्सचेंजेस हुआ करता था पहले, लेकिन अभी वो अभी अवेलेबल नहीं है। पहले दो स्टॉक एक्सचेंज अभी हमारे पास अवेलेबल है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। कल इसके बारे में आपको डिटेल्स में समझाऊंगा कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज होता क्या है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है, कौन से स्टॉक उनमें इन्वेस्टेड होते हैं, वो कल के टॉपिक में पढ़ेंगे। अभी फिलहाल के लिए देखते हैं। तो ये सारा प्रोसेस होता है कि जब हम स्टॉक्स बाय करने के लिए ज्यादातर फोकस करते हैं, इसमें ज्यादा कोई डिफरेंट नहीं है। बस आपको इतना सा समझना है कि स्टॉक का स्टॉक का एक मार्केट है जिस मार्केट में आपके पास सारे स्टॉक्स अवेलेबल है और वहां से आप कोई भी आपको जो पसंद है वो स्टॉक आप वहां से परचेस कर सकते हो। लेकिन यहां पर दिक्कत यह आती है कि कौन से स्टॉक परचेस करें, वो सबसे बड़ा टॉपिक है और वो टॉपिक पे पहुंचने के लिए हमें टाइम लगेगा क्योंकि हम एक प्रोसेस से जा रहे हैं। पहले स्टॉक मार्केट का इंट्रोडक्शन, स्टॉक मार्केट होता क्या है, पहले ये चीजों को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। जब तक हमें यही नहीं पता चलेगा कि स्टॉक मार्केट है क्या, तब तक हम ये कैसे पता चलेंगे कि हमें पैसे कैसे बनाएंगे। आज तक जितने भी लोग स्टॉक मार्केट में आए हैं वो ज्यादातर मार्केट में लॉस करते, ऐसा ही बोला जाता है। उसका रीजन क्या है? देखो, अगर आप कोई चीज परचेस करने के लिए जाते हो मार्केट में तो वहां से कुछ परचेस करके आते तो बहुत सोच समझ कर ही लाते हो ना। ऐसे तो कोई चीज नहीं कि आप उठा के लाते हो। अगर एक सिंपल सा आपको फोन भी लेना है तो दस बार रिसर्च करते हो, दस बार Youtube की वीडियो चेक करते हो, हर एक शॉप में जाते हो, वहां का प्राइसिंग निकालते हो कि भाई तू कितने में दे रहा है, तू कितने में दे रहा है, तू दो सौ रुपए, तू दस हजार में दे रहा है, तो तू नौ आठ सौ में दे रहा है क्या, कोई बोलता है दस हजार सौ में दे रहा है, कोई दस हजार दो सौ में दे रहा है। हर एक बार में डिस्कशन करते हैं, हर बार जाकर रेफरेंस लेते हैं, पूछते, दोस्त से पूछते, किसी एक्सपर्ट से पूछते, बहुत कुछ चीजें देखते, Youtube पे वीडियो देखते, सबसे ज्यादा व्यूज किसके आ रहे, कमेंट देखते। तो इतनी सारी चीजें करने के बाद एक फोन आप परचेस करते हो। तो स्टॉक परचेस करने के लिए आपके पास, आप भी किसी से पूछ सकते हो ना, आप अपने मेंटर से पूछ सकते हो, आप किसी Youtube के वीडियोस देख सकते हो या फिर कुछ भी देख सकते हो। मेंटर से सबसे बेस्ट होता है कि मेंटर को चूज करना। मेंटर यहाँ पर क्यों मैटर करता है? क्योंकि उसके पास पहले से एक तो एक्सपीरियंस होता है और उसके पास पहले से मार्केट का नॉलेज होता है, तो आपको वो उठा के देता है कि हाँ हाँ भाई ये स्टॉक अच्छा हो सकता है, या फिर वो थ्योरी बता देता है कि अगर ये ये चीजें हो रही है तो ये स्टॉक अच्छा है, तो उसके लिए आपको वो मैटर करता है। सो जितना ज्यादा आप वो अंडरस्टैंडिंग पे चले जाओगे जितने ज्यादा आप मार्केट को समझने की कोशिश करोगे कि स्टॉक मार्केट पहले है क्या, कौन से स्टॉक में परचेस कर लूं, मुझे कब परचेस करने चाहिए, कब कौन सा थ्योरी अच्छा है, अगर मार्केट यहां से कंटिन्यूसली अपसाइड जा रहा है तो ये जगह पर मैं क्या स्टॉक मार्केट में एंट्री करना है, ये जगह पर करूं, ये जगह पर करूं, तो ये सारी चीजों के हम धीरे धीरे करके सीखने की कोशिश करेंगे। होप आपको इतना समझ में आ रहा होगा कि पहले स्टॉक मार्केट होता क्या है, क्योंकि स्टॉक मार्केट क्या है जब तक आप इसको ही नहीं समझ पाओगे आप आगे कभी बढ़ ही नहीं पाओगे। इसीलिए मैंने ये जो शुरुआत किया है वो इसीलिए मैंने शुरुआत करके रखा है ताकि आप उस चीज को पहले समझो कि बेसिक थ्योरी को पहले समझो कि स्टॉक मार्केट होता क्या है। अगर आपको स्टॉक मार्केट है क्या यही चीजें समझ नहीं आ रही है तो आप कौन सा स्टॉक परचेस करोगे, कब परचेस करोगे, मेरा लॉस ही क्यों हो रहा है, मैं ऑप्शन में क्यों डायरेक्टली जा रहा हूं, क्या मैं स्टॉक बाय कर सकता हूं, क्या मैं स्टॉक कितने दिन के लिए होल्ड कर सकता हूं। देखो स्टॉक मार्केट में दो चीजें हैं। कुछ लोगों ने स्टॉक मार्केट से यहां पर स्टॉक मार्केट में ये स्टॉक मार्केट यहां पर दो चीजें हो रही है। कुछ कंपनीज जो सौ रुपीस की हुआ करती थी, सौ रुपीस की हुआ करती थी, वो आज कंपनी एक हजार की भी बन चुकी है, वन थाउजेंड रुपीज भी उसका प्राइस बन चुका है। लेकिन क्या ऐसा भी तो सिनारियो है ना कि कुछ कंपनी जो एक हजार रुपीस की हुआ करती थी वो भी तो जीरो हो चुकी है, वो भी तो लगभग चार पांच रुपीस पे आ चुकी है, पांच रुपीस पे। तो ये कंपनी अच्छे परफॉर्म क्यों किया और ये कंपनी इतना नीचे क्यों गिरा, इसका क्या लॉजिक है? ये स्टॉक मार्केट में है कि यहां पर पैसे बनाने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी ज्यादा होती है, लेकिन कब ज्यादा होती है कि जब आप अपने अच्छे तरीके से उसके अंदर रिसर्च करते हो। रिसर्च करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं आने वाले टाइम आपको पढ़ाने वाला हूं कि रिसर्च करने के तरीके भी क्या होते हैं, जिसमें हम जिसको बोलते हैं कि fundamental analysis and technical analysis बोलते हैं। अब उसके अंदर फंडामेंटल कितना सही है, टेक्निकल कितना सही है, क्या मैं टेक्निकल्स को ज्यादा प्रीफर करूं या फिर मैं फंडामेंटल को ज्यादा प्रीफर करूं, क्या फंडामेंटल एनालिसिस में सबसे पहले बॉटम पे एंट्री मिल जाएगा, क्या टेक्निकल में बॉटम पे एंट्री मिल जाएगा, तो कौन सा एक्चुअली में सही है, क्या मैं फंडामेंटल के साथ जाना पसंद करूंगा या फिर मैं टेक्निकल के साथ जाना पसंद करूंगा, या फिर मैं दोनों चीजों को सीख लेता हूं। कोई कंपनी में मैं टेक्निकल से एंट्री फाइंड आउट करूंगा और उस कंपनी की बैलेंस शीट देख लूंगा जो फंडामेंटल एनालिसिस मिल जाएगी। तो इन सारी चीजों को जब हम ट्रैक करना शुरू कर देते हैं, जब किसी कंपनी के बारे में रिसर्च करना स्टार्ट कर देते हैं, तब हम स्टॉक मार्केट की पहली स्टेप कंप्लीट कर रहे हैं। जब आप उस पहली स्टेप से कंप्लीट करके आगे बढ़ते हो तब आपका एक्सपीरियंस मार्केट के बारे में बढ़ता है। जब आप स्टॉक मार्केट को पहचानना शुरू करते हो, इस मार्केट में आपकी पहली एंट्री हो जाती है, तब आपको यह समझ में आ जाता है कि हाँ भाई यही हमें एक्चुअली में पढ़ना है। मार्केट के शुरुआत करना बहुत सही है, लेकिन इस स्टॉक मार्केट के आने के बाद बहुत टाइम तक रुकना सबसे बड़ी बात होती है। मैंने सात, सात साल पहले, मैं कुछ आपको कंसेप्ट बता रहा हूं, आप समझ जाओगे। अगर आपको सच में अच्छा लग रहा है, मैं कुछ चीजें एक्सपीरियंस के साथ अच्छे से शेयर कर रहा हूं, तो लाइक करते रहना, मुझे बहुत मजा आएगा क्योंकि मैं इतना एफर्ट्स ले रहा हूं, तो उसका थोड़ा सा रिटर्न आपके लाइक से ही सब कुछ मिल जाता है। ओके, देखो मैंने जब शुरुआत किया था तो मैंने गलती क्या किया था स्टॉक मार्केट के। मैंने जब स्टॉक मार्केट में आया था तो मुझे कुछ भी नहीं पता था। मैंने स्टॉक मार्केट को बस सिंपल सा देखा कि मुझे स्टॉक मार्केट से पैसे बनाने, मुझे इतना ही पता था। कैसे बता दे, कुछ नहीं पता था। मैंने क्या किया, मैंने एक कंपनी को स्टॉक बाय करने के लिए आया था जिसका नाम था विनती ऑर्गेनिक्स। जिस कंपनी का नाम था विनती ऑर्गेनिक्स। अरे यही कंपनी क्यों? क्योंकि ये कंपनी के बाजू में मेरा ऑफिस हुआ करता था, मैं जहां पर जॉब करता था, वो ये कंपनी में खुद मेरी आंखों से देख रहा था कंपनी का ग्रोथ अच्छा चल रहा है। तो मैंने ना कंपनी में उसमें मैंने ना टेक्निकल एनालिसिस को देखा, ना ही मैंने फंडामेंटल एनालिसिस को देखा। मैंने कंपनी का ग्रोथ कैसा चल रहा है मैंने देखा था, क्योंकि मैं मेरी आंखों के सामने कंपनी चल रही थी, उनका डेवलपमेंट मुझे दिख रहा था, मुझे सब कुछ दिख रहा था। लेकिन मैंने फंडामेंटल एनालिसिस को पढ़ा था क्या? ना। मैंने टेक्निकल एनालिसिस को पढ़ा था क्या? ना। लेकिन मैंने उस कंपनी को देखा था। आपको पता है, एक चीज बता देता हूँ, जब, जब ये स्टॉक मार्केट अभी तक जो पीसी में कंप्यूटर में जब तक नहीं चल रहा था, जब तक ऑनलाइन नहीं चल रहा था, लोग कैसे ट्रैक करते थे? कुछ लोग, एक, एक बंदा आया था मेरे पास थोड़ी देर पहले, मैं आपको बता देता हूँ कुछ एग्जांपल, आपको समझ जाओगे कि वो लोग कैसे एनालिसिस करते थे स्टॉक्स की। एक पर्सन आया था, लगभग उनकी एज 60 के आसपास होगी। वो मेरे साथ आए थे क्योंकि मेरे घर के, मेरे पापा के कुछ वो जान पहचानने वाले थे, तो उनको पता चलेगा मेरे बारे में, तो मेरे पास आए थे एक बार लेकर। वो एक नोटबुक लेके आए थे, बड़ी सी नोटबुक। उसके अंदर जो आजकल हम जो प्राइस एक्शन बोलते हैं ना, उन्होंने उस प्राइस एक्शन को डिकोड किया था। डिकोड कैसे किया था? उन्होंने इस, उस नोटबुक पे बहुत सी चीजें मेंटेन की थी, बहुत सी चीजें मेंटेन की थी। उस नोटबुक क्या किया था उन्होंने, उस कंपनी के अंदर बहुत सी डिटेल्स में, जैसे रिलायंस का, जैसे मान के चलते हैं हम रिलायंस का डेटा निकाल के, उन्होंने क्या किया था, उस कंपनी का डेटा बहुत अच्छे से डेटा बनाया था। जस्ट अ मिनट, चलो साइड में, उन्होंने कंपनी का डेटा निकाला था। उन्होंने क्या बताया था कि रिलायंस, उन्होंने रिलायंस का डिसाइड दिखा कि रिलायंस जब छह महीने नीचे आता है, छह महीने ऊपर जाता है, तीन महीने फिर नीचे आता है, फिर छह महीने ऊपर चलता है। उन्होंने उसके बारे में इतना रिसर्च करके लाया था, जो हम आजकल उसको प्राइस एक्शन बोलते हैं ना, उन्होंने को ये पता भी नहीं कि उसको प्राइस एक्शन बोला जाता है, लेकिन फिर भी उन्होंने उसके अंदर रिसर्च करके आए थे। उसी को बोला जाता है कि किसी कंपनी के अंदर इतनी रिसर्च करो कि उस कंपनी के डिटेल्स आपको सारे पता चल जाएगी कि वो कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है, उस कंपनी के स्टेक क्या चल रहे हैं, उस कंपनी के अंदर क्या क्या न्यूज़ आ रही है, इन सारी चीजों को आपको समझ जाएगा। मैं क्या बता रहा हूं, मैंने क्या गलती किया था शेयर मार्केट के बारे में, मुझे तो स्टॉक मार्केट के बारे में कुछ भी पता नहीं था। Just I am coming for the just buy Vinati Organics. मैं जब स्टॉक मार्केट में यहां पर आया था तो विनती ऑर्गेनिक्स लगभग तीन सौ रुपए प्राइस पे ट्रेड कर रहा था। अब आप ओपन करके देखोगे तो विनती ऑर्गेनिक्स का प्राइस तो आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि कई बार स्प्लिट हुआ है, कई बार उसका पी रेशियो चेंज हो चुका है, तो अभी आपको प्राइस को ट्रैक नहीं कर पाओगे। आप बोलोगे सर तीन सौ रुपए तो आप क्या बता रहे हो, अभी भी प्राइस उतना ही है। तो पी रेशियो वगैरह चेंज होता रहता है। आपको पता है कि P ratio one is to ten तक रहता है। अगर एक कंपनी का प्राइस अगर वन थाउजेंड है, अगर पी रेशियो वन कर दिया तो कंपनी का प्राइस सीधे सौ रुपए पर चला जाएगा। एग्जाम्पल के लिए बता दूं तो टाटा मोट-, टाटा स्टील के बारे में बता सकता हूँ। टाटा स्टील का प्राइस कितना था, अब कितने पे चल रहा है, लगभग सौ डेढ़ सौ रुपए के आसपास आसपास चल रहा है। तो यही होता है, जब पी रेशियो को चेंज किया जाता है, फिर स्प्लिट उसमें चेंजेस किया जाता है, तो कंपनी का प्राइसिंग चेंज हो जाता है। तो उसके बारे में अब आपको ट्रैक रिकॉर्ड नहीं मिलेगा। लेकिन मैं तीन सौ रुपए पे उस कंपनी को देखने के लिए आया था, बाय करने के लिए, वो कंपनी लगभग लगभग सोलह सौ रुपए का हाई भी लगा चुकी थी, लेकिन मैंने दूसरे लोगों का सुनकर मैंने सोलह सौ रुपए के जो शेयर मुझे खरीदना था मैंने उसके अंदर अंदर ओनली सत्तर हजार रुपए के शेयर परचेस किए और बाकी टोटल मैंने कचरा स्टॉक्स लिए, जो कचरा कचरा स्टॉक्स मैंने परचेस किए लगभग सात लाख रुपए के टोटल सारे मिलकर। अब आप बोलोगे सर आपके पास इतने साल इतने पैसा था? हाँ, मैं एक अच्छी कंपनी में जॉब करता था, मेरी सैलरी बहुत अच्छी थी, इसके लिए मेरा सेविंग भी अच्छा था, तो मैंने सोचा मुझे तो ये पैसा लगने नहीं वाला है, मैं लगा के अभी छोड़ दूंगा, पता नहीं क्या होने वाला है। मैंने बाकी सारे कचरा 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 स्टॉक्स बाय कर लिए लगभग लगभग सात लाख रुपए के, और इसके अंदर सात रुपए। मेरे पास आज भी एस बैंक, एस बैंक मेरे पास आज भी बाइंग है तीन सौ तैंतीस रुपए की बाइंग है, थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री रुपीज की बाइंग है, और अभी कितने पे चल रही है, बीस बाईस रुपए के आसपास आसपास चल रहा है। तो मेरे पास आज भी ये स्टॉक्स पड़े हैं बहुत सारे। क्यों? क्योंकि मुझे पता ही नहीं था मार्केट के बारे में, मैं गलत कर रहा था। इसीलिए स्टॉक मार्केट में कोई भी कंपनी हजार रुपए से जीरो भी हो सकती है या फिर दस बारह रुपए से जीरो रुपए से शुरुआत होकर एक हजार पे भी चले जा सकती है। तो स्टॉक मार्केट में इतना ज्यादा पोटेंशियल है, बस उस पोटेंशियल को आपको आइडेंटिफाई करना है और उस पोटेंशियल के पास आइडेंटिफाई करके उसके साथ आपको चलना आना चाहिए। बस ये दो चीजें, ये एनालिसिस अगर आप इतना कर गए तो आप स्टॉक मार्केट से अनलिमिटेड पैसा बना सकते हो। लेकिन यहाँ पर कंडीशंस है, यहाँ पर एक ही कंडीशन है, लॉन्ग टर्म में जितना ज्यादा पैसा बनता है उतना शॉर्ट टर्म में आपको थोड़ा रिस्क ज्यादा रहता है। स्टॉक मार्केट में जो भी लोगों ने लंबे समय के लिए होल्ड किया है उन लोगों ने मार्केट से बहुत बड़े पैसे बनाए हैं। तो स्टॉक मार्केट को जब जितना ज्यादा लंबे समय का प्लान बनाओ, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप इंट्राडे मत करो, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं इंट्राडे भी आप कर रहे हो तो भी आप लंबे समय के लिए प्लान बना के आओ कि मैं एक साल, दो साल, छह महीने, तीन महीने, नौ महीने, आठ महीने, जितने भी टाइम देने वाले हो प्लान करके आओ कि वो प्लान है मेरे पास कि मैं एक साल मार्केट को देने वाला हूं पढ़ने के लिए। अगर मैं भी आपको पढ़ाता हूं पूरा स्टॉक मार्केट तो भी आपको उसके अंदर तीन महीने छह महीने पूरी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। स्टॉक मार्केट का गेम शॉर्ट टर्म का बिल्कुल भी नहीं है, ये बहुत बड़ा बिजनेस है। आप हमेशा जब भी कोई चीजें कर रहे हो ना, आप मार्केट में कितना लेके आओगे, दस लाख। आप स्टॉक मार्केट में कितना लेके आओगे, दस लाख, एक करोड़, दो करोड़, दस करोड़, सौ करोड़, सौ करोड़ तो छोड़ो, मिडिल क्लास क्या ही लाएगा, फिर भी पंद्रह करोड़ इतना लेके आ रहे हो आप। लेकिन आप ये बात को मानो, यह है middle class, retail trader, middle class छोड़ो, रिटेल ट्रेडर। और यहां पर क्या खड़ा है, वन थाउजेंड सीआर, पांच सौ CR, mutual fund, hash fund, इनके पास इंस्टीट्यूशन।
इंस्टीट्यूशन, एफआईज, डीआईज, आप कंपटीशन इनके साथ कर रहे हो जिनके पास एक एक हजार करोड़, पांच सौ हजार करोड़ है। आप उनके साथ कॉम्पीट कर रहे हो इस पैसों से, आप नहीं कर पाओगे। तो आपको इनके माइंडसेट से चलना पड़ेगा स्टॉक मार्केट में जीतने के लिए। इनके माइंडसेट से चलो, तभी जाकर हम स्टॉक मार्केट में ट्रेंड के पकड़ पाएंगे एंड तभी हम कर पाएंगे, क्योंकि हमारे पास ये फंड है और इनके पास ये फंड है। आपका डायरेक्ट कंपटीशन इनके साथ है। यहाँ पर आप जब किसी कंपनी में जॉब करते हो, किसी कंपनी में वर्क करते हो, तो आपका कंपटीशन किनके साथ होता है? जिनकी सैलरी चालीस हजार है, आपकी सैलरी बीस हजार है, तो आपके डबल चल रहा है। लेकिन यहां पर आपके पास एक, एक करोड़ है और इसके पास पांच सौ करोड़ है, एक एक हजार करोड़ है, एक एक हजार। आपका कंपटीशन आपके सौ गुना ज्यादा लोगों से है, सौ गुना, एक एक हजार गुना ज्यादा लोगों से है। आप कॉम्पीट नहीं कर पाओगे। कॉम्पीट करने के लिए आपको इनके बारे में पढ़ना पड़ेगा, ये कैसे कर रहे हैं, ये कहां पर इंटरेस्टेड है, क्या ये रिलायंस लेने में इंटरेस्टेड है या फिर एस बैंक लेने में इंटरेस्टेड है। लोग ज्यादातर सस्ते स्टॉक ढूंढना पसंद करते हैं और वो इसीलिए ट्रैप होते हैं क्योंकि सस्ते स्टॉक इसीलिए सस्ते बने हैं क्योंकि बड़े प्लेयर्स वहां पर इंटरेस्टेड नहीं है, और महंगे स्टॉक इसीलिए महंगे हो रहे हैं क्योंकि वहां पर बड़े प्लेयर इंटरेस्टेड है। तो आपको क्या करना है, बड़े कंपनी के साथ जाना है जहां पर ऑलरेडी लोग इंटरेस्टेड है, या फिर आपको ऐसे कंपनी के साथ जाना है जहां पर लोग ही इंटरेस्टेड नहीं है। जब तक ये लोग इंटरेस्टेड नहीं होने वाले मार्केट में, तब तक कोई भी स्टॉक मूवमेंट नहीं करेगा अपसाइड, ना वो कंपनी कभी ग्रोथ करेगी। तो आपको स्टॉक मार्केट के पहले बेसिक समझने पड़ेंगे। हम यही गलती ज्यादातर करते हैं कि मार्केट का कभी कंसेप्ट ही नहीं समझ पाते कि कौन कब आनेगा, कैसे आएगा, किसके साथ मुझे जाना है, क्या बायर्स इंटरेस्टेड है, क्या सेलर इंटरेस्टेड नहीं है। मैंने जब बेसिक शुरुआत करने का बोला था तो बहुत लोगों ने मुझे एक ही क्वेश्चन किया था, सर क्या बेसिक हमें पढ़ना है, स्टॉक मार्केट क्या बता रहे हो आप, what is the stock market, पता है हमें, नहीं सुनना है तुम्हारा। मुझे पता है बहुत से लोगों ने ऐसा ही बोला था मुझे, सर नहीं पढ़ना है ये best, what is the stock market, intro of stock market, कोई मतलब की बात नहीं है, इसमें कोई मजा नहीं है, नहीं सीखना है। आज आपकी कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को जरूर मिला होगा, जो आपने पहले देखा होगा, इससे भी ज्यादा आपकी आंखें जरूर खुल चुकी होगी। दिस इज माय प्रॉमिस, क्योंकि मैं जितना एफर्ट्स ले रहा हूं उसके अंदर कुछ ना कुछ चीजें जरूर ऐड करते जा रहा हूं ताकि आपको उससे ज्यादा बेनिफिट मिले। पूरा एफर्ट्स लूंगा आपको वो चीजें समझाने में जो आ, आज तक किसी ने आपको ये चीजें कभी नहीं पढ़ाई होगी। उसके लिए मैं पूरी जी जान लगाकर एफर्ट्स लेने के रेडी हूँ। बस आपका मुझे सपोर्ट और साथ चाहिए, मैं ऐसे ही कंटेंट आगे लेके जाऊं करके।